भारत माता की इंकलाब वन दे वन दे और दूसरी पार्टियों में क्या नारा लगता है देश कनेता कैसा हो नरेंद्र मूदी जैसा हो देश कनेता कैसा हो राहुल गांदी जैसा हो ये पार्टी है अर्विंद केजरिवाल जी ने जब इस पार्टी के अस्थापना की तो हमने नारा दिया देश कनेता कैसा हो आम आदमी जैसा हो देश कनेता कैसा हो आम आदमी जैसा हो मंचपरासीन दिल्ली के लोकप्रिय मुख्यमंत्री और भारत की राजनीती में भरस्टा चार के खिलाब जो महा भारत चल रही है उसके अर्जुन भाई अर्विंद केजरिवाल जी गुजरात के सेयोजक कनुभाई कलसारिया जी बन्ना बेन मनोज भाई और सबसे ज़्यादा जिन कारकरताओं ने आज की रैली को इतना सफल और इतना विसाल बनाया उनको हिर्दे से नमस्कार और पडाम करना चाहता हूँ आपको बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ आज की रैली की सफलता के लिए हमारे बीच में मौजूद दिली सरकार के मानिय मंत्री भाई कपिल मिश्रा जी और 26 ग्यारा के हमारे जवान भाई कमांडो सुरंदर जी जो आपकी देश भक्ती पर सवाल उठाते हैं उनसे ज़रा पूछ लेना कमांडो सुरंदर आज आपकी फोज में खड़े हैं हमारे बीच में मौजूद भाई नितिन त्यागी जी दो जो दिली के पारलमेंटरी सेकेटरी हैं विधायक हैं हमारे बीच में सैनाज हिंदुस्तानी साब और मैं फिर से एक बार आज की रैली की सफलता के लिए आप सभी बहादुर कार करताओं को सर जुका के पड़ाम कर ना चाहता हूं पिछले एक महीने से लगातार भारती दनताप आपाटी के लोगों ने कभी आपके पोस्टर भाड़े कभी आपको पर मुकतमे दर्श किये कभी आपको जेल में भूज भेजने की कोशिस की कभी आपको ठाने में बैठाया लेकिन मैं जुनून और जेल में भेजो यह आम आदमी पाटी आंदोलन के कोक से निकली हुई पाटी है हम किसी से डरने वाले लोग नहीं है हम तुम्हारी गुंडागर्दी से डरते नहीं है अर्बिंद केजरिवाल जी जब से आये हैं एयरपोर्ट पर उत्रे तो भारती जनताप पाटी के लोगों का विरोध जहां जहां गए भाजपा के लोगों का विरोध बड़ोधा में थे भाजपाईयों का विरोध सूरत में आए भाजपाईयों का विरोध और भाजपाई नफरत में इसकदर आगे बढ़ गए हैं कि उन्या माता के मंदिर को भी नहीं बकसा गुजरात में लोगो है भाज़पाईयों यह इस बात का संकेत है कि 2017 में आम आदमी पार्टी का जंडा बुलंद होने जा रहा है गुजरात के अंदर पांच परसेंट से जादा वोट नहीं पाएगी 2013 के चुना में अर्विन केजरिवाल के नेतरित में दिल्ली में हम लोगों ने जो जुनाव लड़ा दिल्ली में पहली बार सरकार बनाई और 2015 में जब हमको कहा गया हम नकसलवादी हैं हमको जंगल में भेज देना चाहिए सीब लोग तंत्र में जंता लिखती हैं और दिल्ली के लोगों ने सरसट विधायकों के साथ केजरिवाल को विधान सवा में भेजा इसलिए राजनीती में हंकार नहीं चलता भाजपाईयों इतने सत्ता के गुरूर में मत रहो तुम देश भक्ति पर प्रस्ट उठाते हो उस विक्ति के जिस विक्ति ने अन्ना जी के आंदोलन में पूरे देश में गाओ गाओ में गली गली में महले महले में सहरों में अंदर सबसे जादा तिरंगा सडकों पर उत्रा भारत माता की जय लगी वंदे मातरम के नारे गुंजे तो अर्विंद केजरिवाल अन्ना हजारे के आंदोलन में निकले उस बात को याद रखना आप उस सक्स की देश भक्ति पर प्रस्ट करते हो जिसने इंकम टेक्स कमिस पाकिस्तान के विरोध में बोला कि पाकिस्तान की सरकार को जूट पैलाने का अधिकार नहीं है उसका जवाद देश के प्रदान मंतरी को देना चाहिए और कौन से लोग प्रस्न उठा रहे हैं वो लोग जिन्नोंने अजहर मसूद को कानधार में छोड़ा वो लोग जिन्न लोगों ने पठान कोट की जाँच आईसाई से कराई कातिलों से कतल की जाँच कराई उन लोगों से हमको देजबक्ती का प्रमारपत्र चाहिए जिन लोगों ने जिन्ना की मजार पे जाके सजदे किये उनसे हमें देजबक्ती का प्रमारपत्र नहीं चाहिए हमारे दिल हमार केजरिवाल इस देश की राजनीती के सच्चे देश भक्त है और मरते दम तक हम लोग भरस्टाचारियों के खिलाप लड़ते रहेंगे तुम को इस राजनीती से इस देश की राजनीती से बेदखल करके मानेंगे हम लोगों से कई बार लोग पूछते हैं आम आदमी पार्टी की विचारधारा क्या है केज निवाल जी की विचारधारा क्या है मैं इनको एक ही बात कहता हूँ और आप से भी उस सवाल पूछना चाहता हूँ क्या विकलांग का पेंसन बनवाने जाते हैं तो आपको रिश्वत देनी पड़ती है कि नहीं देनी पड़ती है जोर से बोलिए रासन कार्ट बनवाने जाते हैं तो रिश्वत देनी पड़ती है ट्रांसपोर्ट बिभाग में जब आप ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने जाते हैं देनी पड़ती है पासपोर्ट बनवाने जाते हैं रिश्वत देनी पड़ती है नौकरी के लिए जाते हैं रिश्वत देनी पड़ती है घर में बच्चा पैदा हो जाए जनम प्रमाल पत्र बनवाने जाते हैं रिश्वत देनी पड़ती है बाप की मौत हो जाए मरने का प्र मारी को कोई दूर कर सकता है तो उस सक्स का नाम है अरविंद केजरिवाल और आमादमी पार्टी आमादमी पार्टी और यह आप से घबराए हुएं आपको राजनीती में आगे बढ़ने नहीं देना चाहते यह सामान ने घरों के लड़के यह कपिल मिश्रा यह नितिन त्या की राजनीती पे चंद परिवारों का कबजा जमा के रखना चाहते हैं पूरव से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके दक्षिन तक चंद परिवारों का देश की राजनीती पे कबजा है आप से कहा जाता है कमल को वोट दो आप से कहा जाता है पंजे को वोट दो आप से कहा जाता, साइक्स को वोट दो आपका वोट चुनाव चिन्द पे नहीं जाता चंद परिवारों को जाता है चले जाएए काश्मीर सेख अब्डुल्ला, फारूक अब्डुला उमर अब्डुल्ला, एक ही परिवार की पार्टी, मुफती मुभुबा मुफती एक ही परिवार की पार्टी, चले जाए हरियाणा, चोधरी देविलाल, ओम प्रकास चोटाला, अभय चोटाला, अजय चोटाला, दुसियन चोटाला, एक ही परिवार की पार्टी, भुपेंदर हुड़ा, दिपेंदर हुड़ा, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाए सबक्सक्राइबू जाँ प्रिक पर शेयरी प्रमेज़ प्रताइबिन फिर्मभ शेयरी जैठ्ठ्टेध्न 201 एकी परिवार की पाटी, चले जाएए बिहार, लालू यादो, राबडी यादो, तेजस यादो, मीसा यादो, एकी परिवार की पाटी, रामबिलास पास्वान, पारस पास्वान, चिराग पास्वान, एकी परिवार की पाटी, चले जाएए जारखन, सेमन सुरेन, सीबु एक परिवार की पारटी, चल जय जाएंढ टमिल नाडू, करुना निधी, कानी मोई, स्टालिन, अलागिरी, एक परिवार की पारतीजनतापारटी कॉणग्रेस पौर्टी चाचा नेहरू बिटिया इंद्रा बेटवा राजिव बिटवा संझे बाहू सोणिया पेटवा रहुल बिटिया-PRIyanka का दामाद बाढ़ना एक ही परिवार की पार्टी है कि पार्टी है कि पार्टी है कि यह पार्टियां नहीं चल नहीं है प्राइवेट लिम्टेट कंपनियां चल नहीं है प्राइवेट लिम्टेट कंपनियां इन प्राइवेट लिम्टेट कंपनियां इन प्राइवेट लिम इनको 15 लाख मिल गया है मोधी जी का इनकी चिंता मत करो तो इन कमपनियों पर ताला लगाना चाहते हो कि नहीं लगाना चाहते हो अगर ताला लगाना चाहते हो तो गोली चलाने की जरूरत नहीं है बंदूक चलाने की जरूरत नहीं है इटा पत्थर चलाने की जरूरत नहीं है चपल और काली स्याही फेकने की जरूरत नहीं है चुनाओ के दिन जाड़ू पे इतनी बटन दबा देना कि इन बेइमानों की प्राइबिट लिम्टेट कंपनिया बंद हो जाएं ये काम आपको करना है ये काम इसलिए करना है कि आज मुल्क की हालत बहुत खराब है साथिय वतन की जो हालत सुनाने लगेंगे तो पत्थर भी आसू बहाने लगेंगे अगर भीड में खो गई आदमियत तो उसे ढूड़ने में जमाने लगेंगे इनसानियत को बचाना है आदमियत को बचाना है आम आदमी को बचाना है दिली के अंदर आपने एक सरकार बनाई है अ महला क्लिनिक खोला, एक ऐसी सरकार जिसने 600 करोण का पुल 300 करोण में बना के दिखाया, एक ऐसी सरकार जो महला क्लिनिक चलाती है, प्राइबेट स्कूल से बेहतर स्कूल बनाती है, एक ऐसी सरकार जो महिलाओं की सुरक्षा के लिए बसों में CCTV कैमरे लगाती है, एक ऐसी सरक और जिसने सहीदों का, जवानों का, उनकी कद्र करने का, उनके सामने सीज जुकाने का काम किया, उनके परजनों को जीवन यापन के लिए एक करोड उपए देने का काम किया। इतना ही निवेदन और विंती करना चाहता हूं कि 2017 में पंजाब के अंदर पार्टी ने मुझे काम की जिम्मेदारी दी है, मेरे साथ ही दुर्गेश पार्टक और पूरी टीम मिलके वहां काम कर रहे हैं, पंजाब के सारे कारकरता, MP, सारे सांसद और बहुत सारे भाई जाके काम कर रहे हैं, अर्विंद केजरिवाल जी की बड़ी-बड़ी रहलियां और सभाएं हो रही हैं, और मैं विश्वास के साथ आपको कहना चाहता हूं, दिल्ली का इतिहास, पंजाब और गोवा दोहराने जा रहा है, और पंजाब जीतने के बाद, जब हम लोग गुजरात आएंगे, तो गुजरात में आम आदमी का धंडा गाड़ना है, क्या चलानी है, जोर से बोलो, जाडू चलानी है, बेईमानों पर जाडू चलानी है, ब्रस्टाचारियों पर जाडू चलानी है, गुंडों माफियाओं पर जाडू चलानी है, और जर्नल डायर को गुजरा सारे लोग जानते हो तो अंत में इनी लाइनों के साथ कि ये अमन भिक रहा है चमन भिक रहा है गरीबों के तन का कफन भिक रहा है बाजारों में राधा का तन भिक रहा है यारो बुरा ना मानो तो कह दू इन बे इमानों के हाथों वतन भिक रहा है इन बे इमानों के हाथो वतन बिक रहा है इस मुलक का सौधा करने वाले लोगों से इस मुलक को बचाने के लिए आम आदमी के साथ आईए एक फक्कर फकीर हिंदुस्तान की राजनीती में निकला है अर्विंद केजरिवाल उसका दामन पकड़ के हम सब को साथ चलना है और इस देश से बे इमानों को राजनीती से बे दखल करना है आप सब बहुत बहुत शukरिया बहुत भर धन्वाद इंकलाब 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 बहुत बहुत शukरिया